जासी के मोट थाना शेत्र में बीती रातरी सोते समें, 마pp 4 वर्शे श्य गक्ती की धारडार हत्यार से प्रहार कर हत्या खड्डी गई आस-पास के लोगों ने देखा तो उसकी सूचना सम्मंदित मोट थाना पुलस को दी सूशना मिलते ही मोट पुले शेत्र अधिकारी और कोथवाल घटना स्थल पर पहुचे और घटना स्थल का जाजा लेते गोई घटना की छान बीन में जुट गए घटना के सम्मन में मृतक के चचेरे भाई संजय नहीं जो अनकारी देते गोई बता है कि भीते दिन महले के ही पड़ोसी के यहां घटोरिया बाबा की पूजा में सम्मिलत होने के लिए सभी लोग फूच थाना शेत्र के ग्राम परैचा गए गोए थे जहां से लोटकर वापस आये और सभी लोग सो गए जब सुबह जागे तो उसका चचेरा भाई महेश खोन में लत्पत पड़ा मिला जिससे देखकर उसके पैरोतर इस जबीन खिस सक गए उसने तुरंत इसकी सूशना मोट पुलिस को दी मौके पर पहुचे पुलिस शित्रादिकारी और कोतवाल समेट पुलिस बल मौके पर पहुचा घटना की चानवीन में जुट गया ततपशात मामले की बारिकी से ज्वाच करने के लिए पौरंसिक टीम पहुची जहां पौरंसिक टीम ने घटनास्तल का जाजा लेते हुए बारिकी से चानवीन शुरू करते हैं उसके बाद उसका पता नहीं चला भाई सुबह पता चला जब मैं सोगे उठाए मैंने देखा कि यह फून से लट्वत अपना क्या नाम था यह महला कौन सा है आपको यह महला नहीं तो मतलब परता है तो पुलिस को सूचना दी आपको कोई सक है किसी से लड़ाई जगड़ नहीं है कोई सक नहीं है आपके खास नहीं मेरे बड़े पापा के लगड़े हैं जासी अस्थी ग्रामेर गोपिनात सोनी के मुताबिक बीते दिनों पूझा पाट के लिए सभी लोग गये हुए थे जहां कुछ विवाद हो गया था जहां से लौट कर आए और देडराती प यह मोट थाना च्छेत करने कर टाड़ा गाहों में आदिवासी जो यहीं पर रहते थे तो महेस जिसकी हत्ते हुई है कल यहीं बगल के ही और लोगों के साथ गया था बकरा उगरा खाने तो खापी के इनका कुछ बिवाद हुआ था उसी बिवाद के बाद उसने पडोसी न यहीं आगे